तो आप बीबी या तो आप प्रेस कॉंफरेंस करके ये कह दो कि मैंने उस समय जूंटे हारोप लगाए थे तो हम समझ जाएगी यह आपने जूंट बोला था आज कॉंग्रेस पारिटी को मजबूत करने की बात करते हैं और हर मंच पर निसाना होते हैं यह पाइलेट साब और हम लोग जो लोग बेठे हैं जितना इनका बासन मुख्य मंत्री जी का चाह सारे चार साल का सुन लो उनका एक ही बक्सद है कि पाइलेट साब और यह लोग पारिटी छोड़ कर चले जाए और हमारे लोग पिछा सोग पर राज कर ले साथियो यह कॉंग्रेस पार्टी हमारे पुर्व जोने खडी किये हमारे दादा पर दादारों इनी बोर देकर इस कॉंग्रेस पार्टी को इतना बनाय है हम कहीं नहीं जाएंगे यही चाहती पर मुंग दलेंगे और यहीं रहेंगे आज हर सुबह उठकर सब्ता में बैठे लोगों का एक सुबह उठते ये सवाल होता है कि आज पाइलेट साब क्या कर रहे हैं कि अच्छा कॉंग्रेस के पक्ष में बोल रहे हैं जाके मंच पर फिर उनके लिए अब बजर बासा का परियोग किया जाता है और वो बासा जो हम लोगोंने किसी राजनेता के मुझसे नहीं सुनी आज जिस मुद्धे को लेकर पाइलेट साब निकले हैं उसको समझने की जुरत है पेपर लीग हुआ किस ने पेपर लीग किया साथियो पेपर लीग करने वाली संस्ता जिस संस्ता को आदेनिये सोनिया गांदी जी ने इस देश को नोजवानों को अधिकार देने वाले नेता राजियू गांदी जी के नाम से बनाया था राजियू गांदी स्टेडी सर्कल उसकी सिख्षा में हम लोगों ने उनिवर्सिटी में उसके केम्पों में भाग लिया है और जब राजियू गांदी स्टेडी सर्कल के लोगी पेपर में सामिल है लीग करने में सामिल है तो कहां कॉंग्रेस की बात रह गई, कहां सोन्य जी और कहां राजी उगंदी जी की बात रह गई जो दलाल पकड़ा गया, उसके घर पे बुल्डोजर चला दिया जैसा पाइलर्ट साब ने कहा और बात खतम हो गई, कर्टारा को किसने नियूटी दी इस बात पर सवाल उठेगा आज गाओं से जो लोग एक एक दो दो लाख रुपे लगा कर इन कोचिंगों में अपने बच्चों को पढ़ाते हैं वो सवाल पूछेंगे कि सुबासगर का नाम इसमें क्यों नहीं आया क्योंकि वो आपका प्रिय है, कोई ने पारा सरोर जारो ली इस बात का सवाल जनता पूछेगे और हम भी पूछेंगे